नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
प्रोटीन के लिए बढ़ी अंडे चिकन की खपत, फायदे में लौटी पोल्ट्री इंडस्ट्री। फेसबुक लॉन्च करेंगे क्रिप्टो करेंसी डाइम, फोटो भेजने जैसा आसान होगा क्रिप्टो करेंसी से पैसे ट्रांसफर करना।
संगठनों पर कोविड 19 से पड़े असर की वजह से देश का आईटी सेक्टर और व्यावसायिक सेवाओं के बाजार में 2020 में वृद्धि पाँच दशमलव इकतालीस प्रतिशत की अपेक्षाकृत धीमी रही है। वर्ष के दौरान यह बाजार तेरह दशमलव इकतालीस अरब डॉलर का रहा। अनुसंधान कंपनी आईडीसी ने मंगलवार को यह जानकारी दी है।
हालांकि आईटी और व्यावसायिक सेवाओं के बाजार का आंकड़ा 2020 और 2025 के बीच वार्षिक सात दशमलव अठारह की चक्रवृद्धि दर सीएजीआर के साथ बढ़ने और क्लाउड एवं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे क्षेत्रों में बढ़ते व्यय के सहारे 2025 के अंत तक करीब 19 अरब डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। आईडीसी के मुताबिक इस बाजार में 2019 में आठ दशमलव तिरालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, लेकिन 2020 में कोविड 19 के असर से वृद्धि दर में गिरावट आई है। बीते साल 2020 आईटी और व्यापार सेवाओं के बाजार में आईटी सेवा वर्ग का योगदान सतहत्तर दशमलव शून्य छह प्रतिशत था और इसमें पाँच दशमलव सत्तानवे की वृद्धि हुई, जो 2019 में आठ दशमलव इक्यानवे प्रतिशत थी। आईटीसी इंडिया के वरिष्ठ बाजार विश्लेषक आईटी सेवाएं हरीश कृष्ण कुमार ने कहा कि सभी क्षेत्रों के उद्यमों ने डिजिटल बदलाव में निवेश करना शुरू कर दिया है, क्योंकि महामारी से यह बात साफ हो गई है कि डिजिटल तौर तरीके को बेहतर रूप से अपनाने वाले कारोबार पारंपरिक आईटी प्रणालियों से ज्यादा अच्छा प्रदर्शन करेंगे। Bureau report, BCN news.
अगर आप सोने में निवेश करने का प्लान कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है, क्योंकि वित्त वर्ष 2021 से 22 के लिए सरकार ने सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम पहली किस्त की बिक्री शुरू कर दी है।
इस स्कीम के तहत आप चार हजार सात सौ सत्ताईस रुपए में प्रति ग्राम पर सोना खरीद सकते हैं, जो मार्केट में सोने के दाम से सस्ती है। इसके साथ ही गोल्ड बॉन्ड की खरीद पर सरकार निवेशकों को पचास रुपए प्रति ग्राम की अतिरिक्त छूट देती है। ऐसे में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई ने भी अपने ग्राहकों को इस बॉन्ड में लगाने का मौका देते हुए पूरा प्रोसेस बताया है। एसबीआई ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि यह एक सुनहरा अवसर है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में निवेश करने का। इसके साथ ही बैंक ने इस बॉन्ड में निवेश करने के छह कारण भी बताए हैं। एसबीआई ग्राहक घर बैठे इस बॉन्ड में निवेश कर सकते हैं। Bureau report, BCN news.
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने अपने मेंबर्स के लिए समय-समय पर नियमों में बदलाव करता रहता है ताकि उनके लिए चीजें आसान हो सके।
अक्सर देखा गया है कि कई बार नौकरियां बदलते बदलते हम अपना पीएफ अकाउंट ट्रांसफर करना भूल जाते हैं। इसमें भी कई बार ऐसा होता है कि हमारी पुरानी कंपनी ईपीएफओ सिस्टम में नौकरी छोड़ने की तारीख यानी डेट ऑफ एग्जिट डालना भूल जाती है, जिसके बाद में कर्मचारी को पीएफ बैलेंस ट्रांसफर करने में दिक्कतें आती है। पहले केवल एम्प्लॉयर के पास ही कर्मचारी के कंपनी ज्वाइन करने यानी डेट ऑफ ज्वाइनिंग और छोड़ने की तारीख यानी डेट ऑफ एग्जिट डालने या अपडेट करने का अधिकार था। किसी वजह से एम्प्लॉयर की ओर से कर्मचारी ये दोनों तारीखें अपडेट नहीं होने के चलते ईपीएफ यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड से फंड निकालना या ट्रांसफर करना मुश्किल होता था। कोरोना की पहली लहर में अफवाहों से देश की पोल्ट्री इंडस्ट्री को काफी नुकसान हुआ था। जनवरी में बर्ड फ्लू की खबरों से भी पोल्ट्री प्रोडक्ट्स के दाम काफी गिर गए थे, लेकिन कोविड की दूसरी लहर में प्रोटीन के लिए अंडे और चिकन जैसे पोल्ट्री उत्पादों की खपत बढ़ने से पोल्ट्री इंडस्ट्री फिर मुनाफे में लौट आई है।
पोल्ट्री फेडरेशन ऑफ इंडिया के मुताबिक स्थानीय लॉकडाउन के बावजूद पोल्ट्री प्रोडक्ट्स की डिमांड सामान्य से 10 से 12 फीसदी तक बढ़ गई है। पोल्ट्री प्रोडक्ट्स की बढ़ी हुई मांग और पोल्ट्री फीड की कीमतों, जिसमें सोयाबीन और मक्का प्रमुख है, उसमें हुई बढ़ोतरी का असर चिकन और अंडों के दामों पर भी देखा जा रहा है। बॉयलर चिकन के दाम जो मार्च 2020 में 50 से 80 रुपए प्रति किलो तक गिर गए थे, वह अब 220 से 240 रुपए प्रति किलो तक पहुंच गए हैं। वहीं अंडे के दाम जो मार्च 2020 में 48 रुपए दर्जन हो गए थे, वह अब बहत्तर रुपए दर्जन हो गए हैं। Bureau report, BCN news.
Facebook अपने क्रिप्टो करेंसी को इसी साल लॉन्च करेगी और इसका नाम डाइम होगा। साल 2019 में फेसबुक ने इस क्रिप्टो करेंसी को लिब्रा नाम से लॉन्च करने की मंशा जताई थी, लेकिन अब इसका नाम बदल चुका है।
डाइम के जरिए फेसबुक फिनटेक स्पेस में क्रांति करना चाहती है और कंपनी का कहना है कि इस क्रिप्टो करेंसी से पैसे ट्रांसफर करना उतना ही आसान होगा जितना कि फोटो भेजना है। फेसबुक की ओर से यह घोषणा ऐसे वक्त हुई है जब बिटकॉइन की कीमत लगातार नीचे आ रही है। टेस्ला के मालिक एलन मस्क द्वारा फिलहाल बिटकॉइन के जरिए टेस्ला कारों की खरीद रोके जाने के ऐलान के बाद से बिटकॉइन की कीमतों को झटका लगा है। मस्क ने इस फैसले के पीछे की वजह दी है कि बिटकॉइन माइनिंग में बेहद ज्यादा एनर्जी की खपत होती है, जो पर्यावरण के लिए ठीक नहीं है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
प्रोटीन के लिए बढ़ी अंडे चिकन की खपत, फायदे में लौटी पोल्ट्री इंडस्ट्री। फेसबुक लॉन्च करेंगे क्रिप्टो करेंसी डाइम। फोटो भेजने जैसा आसान होगा क्रिप्टो करेंसी से पैसे ट्रांसफर करना।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।